हेलो class12, आज 8 फरवरी 2024 को आपका इंग्लिश का पेपर हो चुका है, तो मैं आपको इस वीडियो में इसका सॉल्यूशन कवर करवाने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपका पेपर अच्छा गया होगा। मेरे पास सेट बी है और इसमें जो भी क्वेश्चन है आप क्वेश्चन पढ़ करके ही अपना आंसर मिलाएं, क्योंकि जब सेट बदल जाते हैं तो क्वेश्चन इधर के उधर हो जाते हैं। क्वेश्चन होंगे पूरे वही जो इसमें आए हैं, लेकिन क्वेश्चन की नंबरिंग बदल जाती है, यानी फर्स्ट नंबर पे जो क्वेश्चन होगा आपके पे हो सकता है फोर्थ फिफ्थ पे हो, इस तरह से। तो ये पहला क्वेश्चन जो है सेक्शन ए में पैसेज में से आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये पैसेज आपका आ रहा है, compare to me other wonders of the universe pale into insignificance. तो ये जो पैसेज आपका पूछा गया है, दिखा देती हूँ पूरा आपको। ये पैसेज आपको पुरानी बुक में से, पुरानी बुक में से यानी ट्वेल्थ क्लास का जो 2020 में कोर्स चेंज हुआ उससे पहले जो इंग्लिश की बुक चलती थी उसी के एक लेसन में से लिया गया है जो ब्रेन के ऊपर था। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, in thousand of such way I baby जो। यहाँ पे बेबी का मतलब पूछा जा रहा है, बेबी मीन्स, तो ये आंसर यहाँ से है। In thousand of such way I baby जो इन रिटर्न I am, तो यहाँ से ये क्वेश्चन आ रहा है। तो बेबी जो का मतलब है यहाँ पे यंग चिल्ड्रन। ये क्वेश्चन ऐसा है जिसमें अधिकतर लोगों को कंफ्यूजन है कि क्या आएगा। यहाँ पे एनिमल हो नहीं सकता, जोश ब्रेन हो नहीं सकता, क्योंकि अगला क्वेश्चन आया है इसके लिए, और एल्डर होगा नहीं, तो इसका सही आंसर ये है। नेक्स्ट है आपका the brain requires of the oxygen he inhales. Correct answer है आपका 20%। मैं आपको पैसेज में आंसर बताती चलती हूँ जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे कि मैं गलत बता रही हूँ कि सही बता रही हूँ। I require 20% of the oxygen he inhales, यहाँ से सीधा आपका आंसर दिया हुआ है। नेक्स्ट है आपका give the verb form of contraction. तो ये टी आई ओ एन जब भी शब्द होता है वो नाउन होता है। उसी तरह से ई आर या ओ आर शब्द होता है तो ये शब्द भी आपका नाउन है और ये भी शब्द आपका नाउन है। हालांकि ये तो स्पेलिंग या शब्द ही बदल गया। आपको जब भी noun form, verb form, adjective form देखना हो तो आपको ध्यान रखना है कि शब्द वही होना चाहिए। ये दोनों शब्द अलग हो गए तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकते हैं। अब ये ओ आर आ रहा है तो ये भी नाउन है, तो करेक्ट आंसर आपका होगा contract. Next question, who is I in the passage. तो ये करेक्ट आंसर है जोश ब्रेन। ये आंसर दिया हुआ है I am Josh Brain.
Next question, the weight of the brain is, यहाँ पे अंकों में दिया हुआ है वन एंड फाइव के जी। मैं इसका आंसर आपको बता देती हूँ, शुरू में ही दिया हुआ है। I am a one and a half kilo mushroom of grey white tissues of gelatin consistency, one and a half kilo. तो जो ब्रेन का वजन पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो ये सिर्फ हाफ किलो दिया है, ये टू किलो, ये वन किलो और ये वन पॉइंट फाइव। तो करेक्ट आंसर होगा वन पॉइंट फाइव के जी। Joe's brain is Joe's, ये आएगा आपका ऑल ऑफ दीज। ये आंसर आपका यहाँ से आया। I am Joe, his personality, his reactions, his mental capacity, तीनों चीजें दी हुई हैं। तो यहाँ पे आंसर आपका करेक्ट होगा all of these. The brain shifts when something danger, dangerous happens, पहला वाला आएगा इसमें गियर्स। ये आंसर आपका आ रहा है if something potentially dangerous happens I instantly shifts gears शब्द दिया हुआ है। Next, ears, tongue and fingers collect only, यह आएगा आपका इंफॉर्मेशन। ये है आपका answer, ears, tongue and fingers merely gather information. Next, the information the brain that carbon dioxide is rising in Joe's blood, तो ये करेक्ट आंसर है आपका सेंसर्स। ये है आपका answer, sensors inform me that carbon dioxide is rising in Joe's blood. तो हमारा करेक्ट आंसर है sensors. Which among these is the adjective form of information. फिर से मैं बताऊंगी आपको कि टी आई ओ एन लास्ट में है तो ये आपका वर्ड नाउन है। तो यहाँ पे आई वी ई शब्द दिया हुआ है, आई वी ई शब्द, अ, स्पेलिंग के लास्ट में होता है तो वो आमतौर पे एडजेक्टिव शब्द होता है। तो ये स्पेलिंग आपको मिला लेनी है, शब्द मिला लेना है कि आपका शब्द यही है क्या, तो ये करेक्ट आंसर आपका है। तो ये आपके दसों क्वेश्चन के आंसर कंप्लीट हुए और मैंने आपको पैसेज में बाकायदा आंसर बता दिया है कि कहाँ पे इनका आंसर दिया हुआ है, तो गलत होने के कोई चांस नहीं बनते हैं। मैं ये बात बार-बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ कि अभी जब आपका हिंदी का पेपर हुआ था तो मैंने एक चैनल पे देखा, उन्होंने हिंदी के इतने ज़्यादा गलत आंसर बताए हुए थे। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, आप हिंदी का पेपर सॉल्यूशन चैनल पे डला हुआ है, देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, read the passage carefully and answer the questions given below.
ये पैसेज भी जो अनसीन नोट्स मेकिंग में आपको दिया जा रहा है, पिछली बुक में से ही वर्क बुक का एक पैसेज है। तो यहाँ पे ये पैसेज दिया जा रहा है आपका मेडिटेशन के ऊपर। टोटल जो कुछ भी बताया जा रहा है मेडिटेशन के ऊपर बताया जा रहा है। तो इसकी जो हेडिंग हो गई या टाइटल जो होगा, मेन टाइटल वो होगा मेडिटेशन या बेनिफिट्स ऑफ मेडिटेशन या एडवांटेज ऑफ मेडिटेशन। और अलग-अलग पैसेज में आपके अलग-अलग चीज़ें बताई जा रही हैं। तो जैसे इसमें आपके बेनिफिट्स बताए जा रहे हैं, तो हम यहाँ पे जो सब हेडिंग है बेनिफिट्स ऑफ मेडिटेशन डालेंगे। ये आपके मेडिटेशन के लाभ बताए जा रहे हैं। इसमें आपके टाइप्स बताए जा रहे हैं, तो इसकी जो सब हेडिंग बनेगी टाइप्स ऑफ मेडिटेशन बनेगी। और मेडिटेशन के लिए अगला फोकस अटेंशन ऑन ब्रीथिंग, किस तरह से हमें मेडिटेशन करना चाहिए वो तौर तरीका इसमें बताया जा रहा है। तो उम्मीद करती हूँ ये आपने किया होगा। सेक्शन बी में आपका लेटर आया हुआ है समर वेकेशन, ये पुराने उसमें से रिपीट है, और कंप्लेंट लेटर है अगेंस्ट पोस्टमैन, और ये आपके पैराग्राफ राइटिंग, और यहाँ पे आपकी एक रिपोर्ट राइटिंग दी हुई है एक्सीडेंट के ऊपर। और क्वेश्चन नंबर फाइव आपका नोटिस और एक पोस्टर दिया हुआ है। Section C grammar solution cover कर लेते हैं। Fill in the blanks choosing the correct word. इसमें पहला शब्द आएगा आपका दा। क्यों आएगा दा? क्योंकि यहाँ पे निश्चित वाली बात हो गई। दो सेंटेंस यहाँ पे हु से जुड़े हुए हैं, इस कारण से the man who wrote this book is my friend, कौन सा व्यक्ति जिसने इस किताब को लिखा है, इस बुक को लिखा है, तो यहाँ पे निश्चितता होने के कारण द आएगा, ए नहीं आएगा, एन तो आना ही नहीं है, नो आर्टिकल आना नहीं है, द आएगा। I know he is ill, इसमें आएगा आपका दैट, ये नाउन क्लॉज का उदाहरण है। और we keep our bread in the fridge so that it doesn't go bad, ये भी पुरानी बुक की ग्रामर में से ही लिया हुआ सेंटेंस है, ये भी और ऊपर वाला भी। हाउ मच मिल्क, खाली स्थान के बाद शब्द अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए हाउ के साथ में मच आएगा, मैनी आ नहीं सकता, और हाउ के साथ में फ्यू और ऑल आएगा नहीं।
Indian youth is full, full के साथ में हमेशा ऑफ होप ये आएगा। Mohan speak two languages, need you to यहाँ पे आएगा कैन, क्षमता वाली बात हो रही, एबिलिटी की बात हो रही है, तो यहाँ पे Mohan can speak two languages. तो ये छह क्वेश्चन थे आपके फिल इन द ब्लैंक्स के, एक ही चॉइस दी है आपको। उम्मीद करती हूँ आपने करा होगा। आगे देखते हैं हम डू एज डायरेक्टेड। आपको दो सेंटेंस कंबाइन करने थे नाइदर नॉर का प्रयोग करके, तो यहाँ पे डिड नॉट दिया हुआ है, इन दोनों को हम हटाएंगे और जहाँ पे नॉट होता है वहीं पे हमें नाइदर लगाना रहता है। तो ये सेंटेंस आपका होगा she neither talked to me. Did को जब भी हटाते हैं हमें मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म करनी रहती है, तो ये होगा talked. She neither talked to me, बचा हुआ sentence, nor looked at me. Neither nor से जोड़ने के और भी तरीके होते हैं, तो मैंने आपको उनमें से एक तरीका बताया है, ये बच्चों को सरल पड़ता है। नेक्स्ट है आपका second question, rearrange the words to make a meaningful sentence. तो सबसे पहले आना था how much experience have you got. Next है आपका the tea is so hot that I can't drink it. तो हम जब भी सो दैट को हटा के टू और टू का प्रयोग करते हैं तो जहां पे सो होता है वहां पे हम टी डबल ओ टू लगाते हैं और दैट हटाएंगे, टू लगाएंगे, लेकिन उसके बाद हमें सब्जेक्ट और कैन नॉट हटाना रहता है, यानी टू के बाद तुरंत वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती। तो the tea is too hot to drink, it भी नहीं आता है। नेक्स्ट है my friend sent me a letter, change the voice. ये दो ऑब्जेक्ट दिए हुए हैं, दोनों में से किसी को भी रख के हम पैसिव वॉइस बना सकते थे, तो मैंने आपको दोनों का आंसर बताया है। मी को सब्जेक्ट बनाएंगे तो हो जाएगा I was sent a letter by my friend, और यदि हम अ लेटर को सब्जेक्ट बनाते हैं तो इस तरह से होगा a letter was sent to me. यहाँ बच्चे भूल जाते हैं तो मी से पहले टू लगेगा, to me by my friend, आपने जो भी किया हो। नेक्स्ट है as soon as I met my friend I started working. No sooner का प्रयोग करना है आपको, एज सून एज जहां भी दिया हुआ है वहां पे हम नो सूनर का प्रयोग करेंगे, लेकिन नो सूनर के तुरंत बाद सेंटेंस इंटेरोगेटिव होता है, इसलिए हम लगाएंगे डिड। डिड आई मीट, जब हमने यहाँ पे डिड लगा दिया तो मेट को वापस हम फर्स्ट फॉर्म मीट में चेंज करेंगे, मीट माय फ्रेंड और जहाँ कॉमा लगा हुआ है वहाँ पे हम देन लगाएँगे और बाद में हम बचा हुआ पूरा सेंटेंस दूसरा वैसा का वैसा ही यहाँ लिख देंगे। तो no sooner did I meet my friend than I started weeping, इस तरह से आंसर होगा आपका। You can catch the bus if you take a taxi. Unless का यूज करना है तो ये दोनों ही सेंटेंस अभी आपके पॉजिटिव हैं, तो अनलेस यहाँ लगाएँगे हम तो हमें दूसरे सेंटेंस को भी निगेटिव बनाना पड़ेगा, तो यहाँ हम लगाएँगे नोट, तभी मीनिंग सही आएगा। तो you can not catch the bus unless you take a taxi. इसकी पास्ट परफेक्ट बनानी है तो ये हो जाएगा ही हैड, फिर से हैड हिज लंच। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे ये मेन वर्ब के रूप में है और ये पास्ट इंडेफिनिट का उदाहरण है। पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है, पास्ट परफेक्ट में वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है और हैड हेल्पिंग वर्ब होती है। तो ये हैड हेल्पिंग वर्ब हुई, ये हैड मेन वर्ब हुई थर्ड फॉर्म के रूप में, और he had had his lunch, इस तरह से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका answer the following questions in 75 words. तो ये आपके क्वेश्चन आपने किए होंगे, क्वेश्चन नंबर 9 और 10, ये सभी आपके टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर आ रहे हैं, टेक्स्ट बुक और सप्लीमेंट्री रीडर के। क्वेश्चन नंबर 11 आपका एक्सट्रैक्ट दिया जा रहा है, ये भी ऑब्जेक्टिव है, इसके आंसर बता देती हूँ मैं आपको। पहला question, how many delegates were there in annual convention. तो आपका फर्स्ट वाला ही आंसर है करेक्ट, मैं अभी आपको पैसेज में बता दूँगी। When did Rajkumar Shukla meet Gandhi, तो इन 1916 ही आएगा इसका answer. Give the similar meaning of the word peasant, तो ये है आपका फार्मर। और चंपारण इज सिचुएटेड, तो ये आएगा आपका नियर नेपाल। इसका आंसर आपका पैसेज में ऊपर ही दिया हुआ है, kingdom of Nepal, near the kingdom of Nepal. Gandhi ji ने कभी भी चंपारण का नाम नहीं सुना था, तो राजकुमार शुक्ला ने उन्हें बताया था ये नेपाल राज्य के पास में है। और from which lesson this extract has been taken, तो ये आएगा आपका इंडिगो। तो ये एक्सट्रैक्ट जो है आपका पहले आ तो चुका है, लेकिन इन्होंने क्वेश्चन इसके चेंज कर दिए। नेक्स्ट आपका पोयम का एक्सट्रैक्ट है, ये पोयम जो है आपकी first my mother at 66 उसी में से लिया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन है the poetess is coming from her parents home आएगा। और the word corpse means dead body, और नेम द पोइट, तो ये कमला दास।
नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट है आपका विस्टास का, द टाइगर किंग वाले चैप्टर से लिया गया है ये आपका। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, the chief astrologer placed his finger, तो ये आपका यहीं दिया हुआ है, placed his finger on nose, तो करेक्ट आंसर आपका आएगा सी वाला, ऑन हिज नोज। फिर आगे how many old, how many days old is the baby, तो ये आएगा आपका करेक्ट टेन डेज। यहाँ पे दूसरी लाइन में ही दिया है a baby barely ten days. Next question, the prince was born in the hour of the bull, और from which lesson this extract has been taker, taken, the tiger king. तो ये आपका आंसर यहाँ से आ रहा है, the prince was born in the hour of the bull. तो ये आपके चारों इस तरह से आंसर होने थे। उम्मीद करती हूँ आपने सही किए होंगे, क्योंकि क्वेश्चन के जो आंसर हैं वो सरल हैं। और ये आपके फिर से टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन हैं जो रिपीट हुए हैं फिर से, उम्मीद करती हूँ ये आपने किए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपका पोएम के क्वेश्चन आंसर, ये भी रिपीट हुए हैं। और ये सप्लीमेंट्री विस्टास के क्वेश्चन हैं आपके। तो ये था आपका टोटल पेपर। उम्मीद करती हूँ आप अच्छे से करके आए होंगे और आपने अच्छे से अपना पेपर मैच कर लिया होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, हम सभी पेपर के सॉल्यूशन डालते हैं तो आप देखते रहें चैनल।